भाव ही भगवान है। ये लाइन तो आपने सुनी होगी because ये लाइन हमारे राकेश झुनझुनवाला सर ने दी है, जो कि हमारे share market के बिग बुल माने जाते हैं आज भी। अब इस लाइन का मतलब क्या है? भाव ही भगवान है, यानी कि भाव जो प्राइस है वही सब कुछ है मार्केट में। अगर आपको प्राइस देखना आता है, प्राइस की नॉलेज है, तो आप मार्केट में कभी भी मार नहीं खाओगे। अब जो प्राइस है ये हमें मार्केट में दिखता किस तरीके से है? candlesticks की मदद से या फिर candlesticks की जैसे जैसे कि ये हमारी कुछ कैंडल्स है। अब ये कैंडल्स हमें बता क्या रही है? मार्केट का भाव, मार्केट का प्राइस। अगर आपने इन candlesticks को समझ लिया ना तो आप मार्केट में बहुत अच्छा पैसा बना सकते हो। और आज की इसी वीडियो में हम candlesticks के बारे में बात करने वाले, रीडिंग ऑफ candlesticks इस वीडियो में हम पूरा डिस्कस करने वाले हैं, जिसके अंदर हमारे कौन से कौन से टॉपिक होने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहले व्हाट इज candlesticks, उसके बाद में why candle reading is necessary, क्यों कैंडल को रीड करना जरूरी है, how to make profit using candlesticks, candlestick से भैया पैसा कैसे बनता है, एंड लास्ट में टू candlesticks trading strategy. आपको मैं दो trading strategy दूंगा और उसमें proper entry, proper exit and उस स्ट्रेटेजी की पॉजिटिव एंड नेगेटिव पॉइंट्स, यानी कि कब उस स्ट्रेटेजी को यूज करना है, कब आपको उस स्ट्रेटेजी को यूज नहीं करना, कंप्लीट गाइड आज की इस वीडियो में देने वाला हूं। तो होप आपको वीडियो अच्छी लग रही हो, वीडियो का टॉपिक अच्छा लग रहा हो, वीडियो में पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, और हाँ मेरा फ्री वाला टेलीग्राम पहले ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि वहां पे मैं आपको चार्ट एनालिसिस, technical analysis, कोई अच्छे stock for long term and daily एक banknifty की ट्रेड फ्री में देता रहता हूं, जो कि आपको बेनिफिट भी दे सकता है, और वो मैं वहां पे लर्निंग पर्पज से देता हूं, मैं कोई भी सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा जो टॉपिक है व्हाट इज candlesticks. तो candlesticks होती क्या है, जो आप ये चार्ट पे देख रहे हो ना दोस्त, इसी को हम बोलते हैं candlesticks. अब ये कैंडल हमें बताती क्या है, सबसे पहले बता देता हूं कि जो ये बड़ी बड़ी कैंडल है ना, लाल कलर की, ये हरी कलर की, इसी को कैंडल बोलते हैं। अब आते हैं हमारे बोर्ड पर और यहां से समझते हैं कि candlesticks होती क्या है। candlesticks आप ऐसा समझो, मार्केट में कोई भाव चल रहा है, फॉर एग्जांपल कोई भी स्टॉक है, वो स्टॉक अभी जैसे मान लो कोई स्टॉक है सौ रुपए का, वो स्टॉक है सौ रुपए का, और वो एक घंटे के अंदर मूवमेंट करता है, और वो एक घंटे के अंदर उसने क्या किया है, सौ रुपए से वो एक सौ पांच पे चला गया। एक घंटे के अंदर, एक घंटे के अंदर वो स्टॉक सौ से एक सौ पांच चला गया, और उसी बीच में, उस एक घंटे के बीच में उसी स्टॉक ने सौ रुपए से एक सौ सात तक भी गया था वो स्टॉक, और सौ रुपए से वो नाइंटी फाइव भी आया था। लेकिन वो ओपन तो हुआ था सौ रुपए पे, उस एक घंटे के अंदर वो जो प्राइस स्टार्ट हुआ सौ रुपए पे उस स्टॉक का, और जब वो क्लोज हुआ ना, वो क्लोज होता है एक सौ पांच पे। तो ये जो हमें नॉलेज मिली है, किस चीज की नॉलेज मिली है कि एक टाइम फ्रेम पे, एक पर्टिकुलर टाइम के हिसाब से एक भाव ने कब ओपन, यानी कि उस चीज का कब प्राइस ओपन हुआ था, कब उस प्राइस का जो प्राइस है वो क्लोज हुआ था, उस स्टॉक का जो प्राइस है वो क्लोज हुआ था, और फिर उसका हाई क्या था और लो क्या था। जब हमें ये चार चीज कोई बताता है उसको हम बोलते हैं Candlesticks, और ये कुछ दिखती है इस तरीके से। अब डायरेक्ट आते हैं सेकंड पॉइंट पे। अभी आप इतना ही सीखो क्योंकि अभी मैं आपको धीरे धीरे सारी चीजें सिखा दूँगा, वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। वीडियो लंबी होगी मेरी, लेकिन आपको वैल्यू ना मिले तो मुझे कमेंट में कर देना। हर एक बिगिनर के लिए कोई भी आपको जरूरत नहीं है पेड कोर्स लेने के, मेरे या फिर किसी के भी, आपको फ्री में हर चीज सिखाऊँगा इस चैनल पे। अपना नेक्स्ट है why candle reading is necessary. Candle reading क्यों नेसेसरी है? क्योंकि ये पार्ट होता है technical analysis का। technical analysis क्या होता है? अगर आप technical analysis एक आर्ट होती है मार्केट में यह पता लगाने के लिए कि अब जो प्राइस है वो यहां से ऊपर जाएगा या फिर प्राइस नीचे आएगा, और उसी के अंदर आता है कैंडल रीडिंग भी, उसके अंदर चार्ट रीडिंग भी आता है, कैंडल रीडिंग भी आता है, चार्ट पैटर्न भी जानना होता है, इंडिकेटर भी आता है, लेकिन उसी का एक छोटा सा पार्ट है कैंडल रीडिंग, जो कि हम आज के इस वीडियो में टॉपिक को खत्म ही कर देंगे, पूरा अच्छे से समझ लेंगे। फिर आता है how to make profit using candlesticks, हम प्रॉफिट कैसे बना पाएँगे। तो इस बारे में जब मैं बात करते हैं कि भैया प्रॉफिट कैसे बनेगा, अगर आपको कोई चीज ये बता दे कि जब आपको ये वाली कैंडल, फॉर एग्जांपल अगर कुछ इस तरह की कैंडल आपको एक पीएसवाई लेवल के पास में मिलती है, तो फिर आपको क्या करना है, बाइंग करना है और वहाँ से प्राइस ऊपर जाएगा तो आप पैसा बना लोगे। तो आपको समझ में आया कि अगर मैंने बताया कि पीएसवाई लेवल के पास में अगर आपको कोई हैमर कैंडल मिलती है, वहाँ पे अगर आप बाय करोगे तो आपको प्रॉफिट होगा। ये मैंने बता दिया, ये मेरी एक स्ट्रेटेजी है। और इसी तरीके से मैं आपको दो स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ, two candlestick trading strategy, जिसमें अब आपको प्रॉपर एंट्री, अब वो कुछ भी हो सकता है, जैसे कि पीएसवाई लेवल के पास। अब जिसको नहीं पता पीएसवाई लेवल क्या होता है वो वीडियो को पूरा देखो, आपको लास्ट में मैं सारी चीजें क्लियर कर देने वाला हूं। तो सबसे पहले हमने कैंडलस्टिक को भी जान लिया, कैंडलस्टिक क्यों नेसेसरी होती है वो भी आपको बता दिया मोटा मोटा। अब आ जाते हैं वीडियो के मेन टॉपिक पे कि अंकुश भाई जो Candlesticks है ये कितने प्रकार की होती है और इसमें जो हमें हाई, ओपन, लो, क्लोज होता है ये कैसे पता लगता है। सबसे पहले दो तरीके की कैंडल होती है, दो कैंडल होती है। एक तो होती है दोस्त बुलिश कैंडल, एक होती है बियरिश कैंडल। अब हाँ, अब लोग बोलोगे कि अंकुश भाई ये तो बताना बहुत आसान है, जो लाल कैंडल है वो बियरिश है, जो हरी कैंडल है वो बुलिश है। जी हाँ, ये बिल्कुल सही बात है आपकी, लेकिन हमें जस्ट लाल और ग्रीन कैंडल को देख के नहीं पता लगाना है, because वो तो दुनिया बता रही है। हमें इनका फॉर्मेशन देखना है, फॉर्मेशन स्टाइल कि ये किस तरीके से बन रही है, क्योंकि काफी कैंडल होती है जो इतनी बड़ी बड़ी कैंडल होती है, काफी कैंडल होती है जो कुछ इस तरीके की होती है, काफी कैंडल ऐसी होती है और काफी कैंडल ऐसी होती है जिसमें बॉडी बहुत छोटी होती है और उसकी जो अपनी पूरी विक होती है बहुत बड़ी होती है। तो ये हर एक कैंडल होती है, वो हर एक अपना अलग फॉर्मेशन करती है और इसी बनने के ढंग से हम पता लगाते हैं कि यहाँ से जो प्राइस है वो ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा। अभी और दो तरीके की कैंडल होती है, एक होती है बुलिश कैंडल, एक होती है bearish candle. Yes you are right कि अगर लाल कलर की वो कैंडल बनती है तो इसका मतलब हो जाएगा वो है रेड यानी कि बियरिश कैंडल, और अगर वो ग्रीन की बनती है तो इसका मतलब वो बुलिश कैंडल। लेकिन बहुत बार ऐसा भी होगा कि कोई कैंडल लाल रंग की बनेगी लेकिन वो जो साइन होगा वो एक बुलिश कैंडल का होगा। और इसलिए मैं कह रहा हूं वीडियो को लास्ट तक देखो, आपको सारी चीजें मैं समझा दूंगा। तो होप आपको अभी तक वीडियो में इतना समझ में आ गया होगा जितना मैंने समझा दिया। आप समझते हैं कैंडल्स को कि कैंडल्स क्या होती है। आपने देखा होगा कुछ इस तरीके से कैंडल होती है। सबसे पहले आपको कैंडल का कलर देखना है कि अगर वो कैंडल ग्रीन कलर की है इसका मतलब है वो पॉजिटिव कैंडल है। उस ग्रीन कैंडल का मतलब यह है कि उस टाइम पे जो प्राइस है वो ऊपर गया था और इसलिए वो ग्रीन बनी है। जहां से ये बॉडी ओपन होती है ये होता है प्राइस का ओपन। फॉर एग्जांपल एक चार्ट है, ठीक है, यहां पे चार्ट का प्राइस है पंद्रह, यहां पे चार्ट का प्राइस है तेरह, यहां पे चार्ट का प्राइस है दस, यहां पे चार्ट का प्राइस है आठ। तो अब एक कैंडल बनी है इसके आगे ग्रीन कलर की मान लो, तो इसका मतलब यह है कि वो जो प्राइस ग्रीन कलर की है तो वो ओपन हुई थी दस पर, क्लोज हुई है तेरह पर, लेकिन उसी टाइम पीरियड के बीच में वो प्राइस पंद्रह तक भी गया था लेकिन वो नीचे आ गया। वो क्लोज कब हुई? तेरह। हर कैंडल इनकम्प्लीट होती है जब तक वो क्लोज ना हो जाए, और क्लोज कब होगी? अपने टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग। हर एक कैंडल का अलग टाइम होता है। जैसे कि मैं अभी आपको चार्ट पे दिखाता हूं दोस्त, ये जो मैंने कैंडल खोल रखी है ये पांच मिनट का टाइम फ्रेम है, और अगर मैं इसको पंद्रह मिनट कर देता हूं तो एक कैंडल मुझे पंद्रह मिनट का डाटा बताएगी कि पंद्रह मिनट के अंदर प्राइस ने क्या ओपन किया था, क्या लो किया था। अब जैसे मैंने वन घंटे एक आवर की एक कैंडल खोल दी तो आपको दिख रहा होगा कि वन आवर में तो अभी ग्रीन कैंडल बन रही है दोनों, और अगर मैं मान लो आप पांच मिनट का टाइम फ्रेम खोलता हूं तो पांच मिनट में आपको दिख रहा है कि यार यहां पे तो दो ग्रीन भी बन रही है लेकिन यहां पे लाल भी बनी है। तो वो लाल मुझे वन आवर में क्यों नहीं दिखी? क्योंकि वो जो डाटा आपको दिख रहा था ना दोस्त, वो आपको दिख रहा था किसका? एक घंटे का, कि एक घंटे में तो भैया प्राइस ऊपर ही गया है, वो आपको कैंडल से पता लगा। लेकिन जब आपने पांच मिनट का देखा तो आपको वो पांच मिनट का टाइम फ्रेम बताएगी कि इस पांच मिनट में प्राइस नीचे आया था, अगले पांच मिनट में प्राइस ऊपर गया है, फिर उससे अगले मिनट में पांच मिनट में प्राइस ऊपर गया है। तो ये अकॉर्डिंग हमें बताता है अपने टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग। तो इतना आपको होप समझ में आ गया होगा दोस्तों। मैं जानता हूं नए बंदों के लिए वीडियो बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन अगर आप इसको सीखोगे तो ही पैसा बना पाओगे इंट्राडे trading में और option trading में। ये ट्रुथ है, और ये चीज आपको हर तरीके की trading में काम आएगी, चाहे आप पोजिशनल ट्रेड कर लो, स्विंग trading कर लो, किसी भी तरीके की trading कर लो, ये चीज आपको हमेशा काम आएगी, क्योंकि भाव ही भगवान है। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा तो दोस्त प्लीज वीडियो को लाइक कर दो। आप देख सकते हो किस तरीके का वैल्यूएबल कंटेंट मैं आपके लिए लेके आ रहा हूं इस चैनल पर।
तो अभी तक हमने इस वीडियो में इतना जान लिया कि एक कैंडल किस तरीके से होती है। कैंडल का जो ओपन होता है वो नीचे होता है और जो क्लोज होता है वो ऊपर होता है, अगर वो ग्रीन कलर की कैंडल है। अब अगर वो कैंडल लाल कलर की है, यानी कि वो रेड कलर की है, तो उसका जो ओपन होगा वो ऊपर होगा, जो उसका क्लोज होगा वो नीचे होगा। ये मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि एक कैंडल लाल क्यों बनी है, क्योंकि उस टाइम पे प्राइस नीचे आया था, और नीचे कब आया था, ओपन तो मान लो वो 100 पर हो गया, अगर वो क्लोज होता है 105 पे तो वही कैंडल ग्रीन बन जाएगी, और अगर वो 95 पे बंद हो जाता है तो वही कैंडल लाल बन जाएगी। तो हमेशा जब तक वो प्राइस क्लोज नहीं होता तब तक आपको उस प्राइस का नहीं पता लगेगा कि ये बियरिश है या फिर बुलिश है। अब आते हैं हम डायरेक्ट अपनी कैंडल फॉर्मेशन में कि कितने तरीके की कैंडल फॉर्म होती है और कैसे हमें पता लगता है कि ये वाली कैंडल बुलिश है या फिर ये वाली कैंडल बेयरिश है। तो सबसे पहले आज की इस वीडियो को ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना करते हुए मैं आपको दो तरीके की कैंडल्स बताने वाला हूं, दो तरीके की कैंडल बताने वाला हूं। सबसे पहले जो अपनी कैंडल है वो है एक नॉर्मल कैंडल, ठीक है, ये नॉर्मल कैंडल है एक। ये कैंडल क्या बताती है, कुछ नहीं बताती, बस आपको ये बताती है कि प्राइस नीचे आया है या फिर प्राइस ऊपर गया है। फिर दूसरे तरीके की कैंडल होती है अपनी हैमर कैंडल, जो कि मेरा फेवरेट candlestick pattern भी है। अब ये हैमर कैंडल कैसे बनती है, हथौड़े की तरह। इसकी अगर आप साइकोलॉजी जानोगे तो इसकी साइकोलॉजी ये होती है कि पहले जो प्राइस था वो मान लो अगर ये ग्रीन कलर की बन रही है, ये ग्रीन कलर की है, तो यानी कि ये ओपन हुआ था यहां पर, लेकिन वो बहुत नीचे आया, बहुत नीचे आया, बहुत नीचे आया, और फिर एकदम से इसमें बाइंग आई और अब ये ऊपर जाके क्लोज हो गया। यानी कि प्राइस जो है वो पहले ओपन हुआ, फिर वो नीचे भी आया था, लेकिन नीचे से क्या हुआ, वो सस्टेन नहीं कर पाया और फिर वो दोबारा सेम कैंडल में ऊपर जाके बंद हो गया। इसका मतलब क्या है कि ये कैंडल जो है एक बुलिश कैंडल मानी जाती है, क्योंकि देखो एक चीज है दोस्त, वो नीचे आ रही थी, नीचे आ रही थी और वो आ सकती थी नीचे, लेकिन वो एकदम से उठ गई उसी सेम कैंडल में। इसका मतलब क्या हुआ कि वहां पे एकदम से बाइंग प्रेशर आ चुका है, और अगर वहां पे बाइंग प्रेशर आ चुका है तो यहां से पक्का प्राइस ऊपर जा सकता है। लेकिन दोस्त इसके कुछ कंडीशंस होते हैं जो कि मैं अभी आपको trading strategy वाले में बताने वाला हूं। अभी हम क्या बात कर रहे हैं, candlestick फॉर्मेशन के बारे में। जब मैं आपको trading strategy बताऊंगा उसमें आपको सारी चीज बताऊंगा कि हैमर को कहां पे यूज करना है, कहां पे नहीं यूज करना, कैसे एंट्री बनानी है, एवरीथिंग। तो अभी तक मैंने आपको क्या बताया, एक तो बताया है अपना हैमर बता दिया, एक बताया मैंने नॉर्मल कैंडल। अब तीसरे तरीके की जो मैं कैंडल आपको बताने वाला हूं वो होती है डोजी कैंडल, जिसमें जो बॉडी होती है वो कोई भी कलर की नहीं होती। अगर मैं आपको लेकर चलता हूं चार्ट पर और आपको चार्ट पे दिखाता हूं मैं कौन सी की बात कर रहा हूं। चार्ट पे अगर आप ये वाली कैंडल देखोगे, कौन सी वाली, ये वाली, तो आप देखोगे ये वाली कैंडल एक प्लस बन रही है। इसका मतलब क्या है कि प्राइस जहां पर ओपन हुआ था ना वहीं पे प्राइस क्लोज भी हो गया। मार्केट उसके बीच में ऊपर भी गया था, नीचे भी गया था, लेकिन जो प्राइस है उसने कहां खत्म करा, जहां पे वो ओपन हुआ था वहीं पे वो क्लोज हुआ। जैसे कि एक स्टॉक है मान लो सौ रुपए वाला, अपने बोर्ड पे चलते हैं, वहाँ पे आपको बताता हूँ। मान लो एक स्टॉक है सौ रुपए वाला और आपने पाँच मिनट का डाटा देखा कि पिछले पाँच मिनट में वो स्टॉक सौ रुपए पे ओपन हुआ और सौ रुपए पे वो प्राइस बंद हो गया, तो वो जो कैंडल है वो कुछ इस तरीके से दोस्त वो कैंडल बनेगी। तो होप मैंने अभी तक आपको कैंडल फॉर्मेशन में बता दिया। और जो कैंडल फॉर्मेशन होती है वो बहुत प्रकार की होती है, लेकिन अभी ये पहली वीडियो है, बेसिक्स है। आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा, उसमें मैं आपको बाकी कैंडल सिखा दूँगा। लेकिन हाँ, स्टार्टिंग कर रहे हो तो इतनी कैंडल भी बहुत होती है दोस्त समझने के लिए। अगर आपको इतनी वीडियो भी समझ में आ रही है ना, मतलब आप बहुत कुछ सीख रहे हो जेन्युइनली। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ because आप लोग लाइक नहीं करते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो। अब आते हैं अपने लास्ट टॉपिक पे, जिसके लिए आपका वेट था बहुत ज्यादा कि कैसे या फिर क्यों या फिर कौन सी वो स्ट्रेटेजी होगी। जो अपना लास्ट टॉपिक है कि कौन सी वो स्ट्रेटेजी है जिसको यूज करके आप मार्केट में पैसा बना सकते हो, और दोनों स्ट्रेटेजी को हम यूज करने वाले हैं जो कि candlesticks की स्ट्रेटेजी होने वाली है। सबसे पहले आपको कुछ लेवल्स निकालने आने चाहिए। लेवल्स क्या होते हैं? Support and resistance. अगर आप मार्केट में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस निकाल लेते हो उसके बाद में आप ये दोनों स्ट्रेटेजी को यूज कर सकते हो। और अगर आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस निकालने नहीं आते हैं तो आप मुझे कमेंट करो, अगली वीडियो में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे ले आऊँगा। अदरवाइज आप मेरी पुरानी वीडियो भी जाके चेकआउट कर सकते हो। और मैं छोटा सा डिस्कस कर देता हूं कि कैंडल्स जो अपना सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होता है वो किस तरीके से बनाया जाता है। तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनाने के लिए आपको ना मार्केट में यह देखना होता है कि लास्ट बार प्राइस कहां से रेजिस्टेंस लिया था और लास्ट बार प्राइस कहां से उठा था। अगर आपको यह पता लग गया तो आपको जेन्युइनली यह पता लग गया कि भाई प्राइस देखो, नॉर्मल सी बात है, मान लो एक प्राइस चल रहा है यहां पर सौ रुपए पर और वो चलते चलते चला गया 120 और वो 120 से नीचे आ गया, नीचे आ गया और फिर वो और नीचे आया, अब वो आ गया 105 मान लो, ठीक है, सॉरी 105 कह रहा हूं, 95, वो आ गया 95 मान लो। अब 95 से वो उठकर दोबारा चल रहा है 100 के पास में। अब आपसे अगर मैं पूछूँ कि इस प्राइस का, इस शेयर का मेरे को सपोर्ट बताओ, तो आप कैसे बताओगे? आप देखोगे हिस्ट्री कि भैया हिस्ट्री में क्या हुआ, क्योंकि जो चीज हिस्ट्री में होती है वही आगे होगा। आपने डायलॉग भी सुना होगा, हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ। जो हिस्ट्री में होता है हम उसी को प्रेडिक्ट करते हैं कि ये दोस्त आगे भी होने वाला है। तो अब देखो 100 वाला जो शेयर है वो पहले भी 100 पे था और अभी वो 100 पर है, लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं इसका सपोर्ट बताओ तो आप क्या देखोगे कि पिछली बार इस प्राइस ने 95 से सपोर्ट लिया था, तो इसका जो 95 है ये एक सपोर्ट लेवल है। फिर मैं बोलूँगा अगर आप इसका रेजिस्टेंस लेवल बताओ, रेजिस्टेंस यानी कि जहां से प्राइस टकरा के नीचे आए हो, तो आप क्या बोलोगे, हिस्ट्री देखोगे और इस प्राइस ने 120 से टकरा के नीचे आया था, तो अब आपके पास सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है। तो अगर आप ये प्राइस 100 है तो मैं आपसे बोलूँगा सपोर्ट क्या है, आप बोलोगे 95 और इसका रेजिस्टेंस क्या है 120। तो अगर आप मान लो ये प्राइस सपोर्ट के पास आता है और सपोर्ट के पास में अगर आपको candlesticks मिलती है, कौन सी कैंडलस्टिक? जी हाँ, हैमर की मैं बात कर रहा हूं। अगर आपको वहां पे हैमर मिलता है तो आप वहां पे बुलिश साइड की ट्रेड बनाओगे और आपका जो टारगेट होगा वो कितना होगा, आप उसका टारगेट 100 भी रख सकते हो और 120 भी रख सकते हो रेजिस्टेंस तक। तो होप आपको मैंने समझा दिया हो एक स्ट्रेटेजी, लेकिन अभी तो मैंने जस्ट आपको बोर्ड पे समझाया है। इसी सेम स्ट्रेटेजी को अभी हम चार्ट पे समझने वाले हैं, लेकिन उसके लिए प्लीज वीडियो को लास्ट तक बने रहिए। और अभी मैं आपको चार्ट पे दिखाने वाला हूं कि कहां कहां पे हैमर बनती है और किस तरीके से काम करती है। जैसे कि अगर आप ये देखोगे मार्केट में, आपके आगे लाइव एग्जाम्पल मैं दिखा देता हूं। जो मार्केट है, मार्केट में आप देखोगे ये एक सपोर्ट है, ये एक मार्केट में सपोर्ट है। पहले मार्केट यहां से सपोर्ट लेता है, फिर यहां से सपोर्ट लेता है, और तो ये हमारे लिए क्या बन गया दोस्त, सपोर्ट बन गया। ये जो पूरा एरिया है ना, ये वाला पूरा एरिया, ये हमारे लिए सपोर्ट है। और अगर आप देखोगे तो पांच मिनट में हमारे को क्या मिली है, हैमर मिली है, जो कि मैंने आपको बताया है कि यहां पे हमें एक हैमर मिली है। ये वाली कैंडल कौन सी है दोस्त, हैमर नहीं है ये, एक हैमर की तरह। तो ये जैसी मेरे को कैंडल अपने एक सपोर्ट के पास में मिलती है, यहां पे मैं क्या कर सकता हूं, बाइंग साइड की पोजीशन बना सकता हूं। लेकिन हाँ, कंफर्मेशन का वेट करना बहुत जरूरी है। कंफर्मेशन दो होते हैं। मान लो आपकी हैमर कैंडल है, हैमर कैंडल बन गई, फिर जो उसकी अगली वाली कैंडल है, जैसे वो पिछले वाले हैमर का हाई ब्रेक करेगा तब भी आपको एंट्री बनानी है। जैसे कि इसका हाई कौन सा है, ये वाला, तो आपको यहां पे एंट्री बनानी है। और इसका जो स्टॉप लॉस है वो कौन सा होगा, जो अपनी कैंडल है हैमर कैंडल, उसका डाउन साइड आपका स्टॉप लॉस होगा। कंडीशन क्या है, हैमर कैंडल हमेशा आपको सपोर्ट के पास में ही डालनी है, क्योंकि जो हैमर है वो एक रिवर्सल पैटर्न है, यानी कि जब प्राइस ऊपर से नीचे आता है, फिर जब सपोर्ट के पास में अगर आपको हैमर दिखती है तो वहां से प्राइस घूम सकता है। ये एक ट्रिक होती है अपना रिवर्सल फाइंड करने का और अपना एक बाइंग ट्रेड प्लान करने का। तो इसी के साथ में हमने अपनी पहली स्ट्रेटेजी भी जान ली है। अब चलते हैं अपनी सेकंड स्ट्रेटेजी पर। और अगर आपको ये स्ट्रेटेजी अच्छी लगती है तो मुझे प्लीज कमेंट करना, इसके ऊपर एक लाइव trading वीडियो भी लेके आऊंगा और एक स्पेशल वीडियो हैमर के ऊपर मैं बहुत जल्दी लेके आने वाला हूं, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अब नेक्स्ट है सेलिंग साइड के लिए एक स्ट्रेटेजी। मैंने अभी आपको कौन सी स्ट्रेटेजी दी, बाइंग स्ट्रेटेजी दी। अब मैं आपको देता हूं सेलिंग स्ट्रेटेजी। सेलिंग स्ट्रेटेजी के लिए सेम यही रूल है, लेकिन हाँ बाइंग में तो हम फाइंड कर रहे थे हैमर, अब हमें क्या फाइंड करना है, डाउन साइड में एक इस तरीके की कैंडल, यानी कि एक उल्टा हैमर, एक रिवर्सल हैंडल हैमर। क्योंकि देखो हमने जब ये बाइंग वाला हैमर बनाया था उसका मतलब क्या था कि प्राइस ऊपर से नीचे आ रहा है लेकिन फिर वो रिवर्स हो गया, इसलिए वो हैमर बन गई। तो सेम कंडीशन हम लगाएंगे अब ऊपर साइड में कि प्राइस पहले ऊपर जा रहा था लेकिन अब वो रिवर्स हो गया और इसलिए वो क्या बन गई, एक उल्टा हैमर बन गया। अब ये उल्टा हैमर आपको फाइंड क्या करना है खुद बताओ मेरे को। आपको जब आपने बाइंग साइड की पोजीशन बनाई थी तो आपको सपोर्ट देखना था, अब अगर आपको सेलिंग साइड की पोजीशन बनानी है दोस्त तो आपको क्या देखना पड़ेगा, एक रेजिस्टेंस। जी हाँ, अब आप अपने रेजिस्टेंस Draw करोगे और रेजिस्टेंस के बाद में अगर आप वहां पे एक डाउन साइड का हैमर आपको मिलता है और अगली वाली कैंडल जैसे उसका हाई ब्रेक करती है, आपको वहां पे पुट साइड की दोस्त एंट्री बनानी है और जो आपका नेक्स्ट सपोर्ट होगा वहां तक आपका होगा टारगेट। ये जो चीज मैंने आपको सिखाई है ये होते हैं technical analysis. इसी में मैंने आपको क्या-क्या सिखा दिया, आपकी पूरी स्ट्रेटेजी भी सिखा दी और जो जो टॉपिक्स मैंने आपको शुरुआत में बताए थे सारे टॉपिक हमने दोस्त यहाँ पे कवर कर लिए। दोबारा एक बार हम वीडियो में आपको बता देता हूं कि वीडियो में हमने क्या-क्या बातें करी है ताकि आपको याद भी रहे और आप इनको नोट भी कर सकते हो। हमने ये जाना कि Candlesticks क्या होती है, हमने ये जाना Candlesticks क्यों जरूरी होती है, हमने ये देखा कि प्रॉफिट कैसे बनता है। प्रॉफिट तब बनता है जब आपको ये पता लग जाए कि Candlesticks ये बुलिश है या फिर बियरिश। अगर आपको पता लग जाए बुलिश है तो आप वहां पे कॉल ले सकते हो या फिर आप उस कॉल, उस शेयर को बाय कर सकते हो। और अगर आपको लगता है कि यहाँ पे एक बियरिश कैंडल बनी है तो आप उस को, को सेल कर सकते हो और या फिर आप वहां पे अगर option trading करते हो तो आप वहां पे पुट भी बाय कर सकते हो। और इसी के साथ में मैंने आपको दो कैंडल स्टिक की trading strategy भी बता दी है जो कि बहुत आसान है, हर एक बच्चा बच्चा इसको जान जाएगा। लेकिन दोस्त ऐसी कैंडल स्ट्रेटेजी या मार्केट में बहुत ज्यादा है। अगर आपको अच्छी लगे, अगर आपको वीडियो समझ में आए तो मुझे कमेंट करना, आपके लिए सारी कैंडलस्टिक की जितनी भी स्ट्रेटेजी होती है सारी आपके लिए मैं लेके आऊंगा। और अगर आप बोलोगे Support and Resistance के ऊपर वीडियो बनाओ तो बहुत जल्दी हम हमारी टीम Support and Resistance के ऊपर एक बहुत अच्छी वीडियो लेके आने वाले हैं। तो उसके लिए आप चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। वीडियो कैसी लगी मुझे प्लीज़ बताना। मेरा फ्री वाला टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हो, मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। एंड इसी के साथ में मिलते हैं इसी नेक्स्ट पावरफुल वीडियो के साथ में। तो चलिए फिर thank you for watching this video. Video को लाइक कर देना अगर वीडियो अच्छी लगे, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं इसी नेक्स्ट पावरफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्त जय श्री राम।